आज आप इस वीडियो में जानने वाले हैं स्नेक प्लांट के बारे में ये एर प्योरिफाइंग प्लांट है जो हवा से हामफुल सबस्टेंस को रिमूव करता है इसका साइन्टिफिक नेम ड्रेकेना टिफासी आटा है जो की पैस्ट अफरीका से बिलोंग करता है इससे उगाना बहुत आसान है क्योंकि इससे पानी भी कमी चीए होता है और ये पत्ति और पेड़ दोनों ही तरीके से उग जाता है जैसे अगर हमें इसे उगाना हो तो हमें इसकी एक पत्ती का छोटा सा टुकडा एक उंगली जितना भी टुकडा मिल जाता है तो हमें इसे उगा सकते हैं इसकी एक लम्बी सी पत्ती ले और उसको दो से तीन हिस्सों में काट दें और फिर इसे मिट्टी में उगा दें तो ये थोड़े से दिन के इंतजार के बाद उगने लगेगा या तो फिर उसको छोटे छोटे जो इसके प्लांट्स होते हैं उसको दूसरी जीगें उगा सकते हैं उससे भी नए प्लांट जल्दी ही इसमें दिखने लग जाते हैं यह इसी स्नेक प्लांट की पत्ती को जो मैंने आदे हिस्से में काट दिया था उससे उगा नया पोधा है ये पत्ती के छोटे से हिस्से से उगा हुआ है इसका कलर इसी वज़े से येलो कलर इसका हट गया है क्योंकि ये बहुत जल्दी भढ़ जाता है तो हमें इसे दूसरे दूसरे गमले में ट्रांस्प्लांट करना होता है तो इसके बज़ाए हमें इसे बड़े ही गमले में उगा देना चाहिए इस प्लांट को उगाने के लिए हमें well-drain soil की ज़रूरत होती है और जब हम सूरज की बात करें तो इसे 2-6 गंटे की धूप दिखानी ज़रूरी होती है डिरेक्ट दूप दिखानी ज़रूरी है ये दिखने में बड़ा ही प्यारा है तो हम इसे home decor plant की तरह भी यूज़ कर सकते हैं क्या आप snake plant की इस बात के बारे में जानते हैं कि इसे NASA ने recommend किया है air purifying plant के रूप में ये हवा से जहरीले substance को निकाल कर हवा को साफ करने में मदद करता है और हवा से carbon dioxide को रात में भी absorb करता है जनरली दूसरे plant रात को CO2 को absorb नहीं करते पर ये plant करता है ये plant environment से cancer causing agent को भी दूर करता है करते हैं